तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज आप देख ही सकते हो कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाने वाला हूं। ये है Redmi 8a dual। अगर आपके पास भी Redmi 8 सीरीज़ का फ़ोन है और भाई आप लोग भी चाहते हो कि ArrowOS आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाए एकदम स्मूथ फास्ट, और इसी के साथ आपको इसमें देखने को मिलता है पूरा एंड्रॉयड 13। तो दोस्तों एंड्रॉयड 13 बेस्ड ये ArrowOS है जो कि अभी अनऑफिशियल है, ऑफिशियल भी आपको बहुत जल्द मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो ये है हमारा ArrowOS। और दोस्तों ये ArrowOS बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, बहुत ज़्यादा कम इसमें प्री बिल्ड ऐप्स आपको देखने को मिलते हैं, मतलब बाकी Custom Rom से भी कम ऐप्स इसमें रखे गए हैं। ये देख सकते हो ये है एंड्रॉयड 13। तो इस तरीके का यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है। इसमें अलग अलग इमोजी आपको इस तरीके से देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों ये है ArrowOS और एंड्रॉयड 13 बेस्ड। इसमें आपको जो है अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी फास्ट है, आप देख सकते हो। गिने चुने ऐप्स आपको मिलते हैं, ओनली तेरह ऐप्स मिलते हैं इसमें आपको प्री बिल्ड, और इसका साइज़ भी बहुत कम है। और इसी के साथ दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन को मतलब एक फास्ट फ़ोन की तरह यूज करना चाहते हो, आप ज़्यादा एप्लीकेशन वगैरह नहीं चलाते हो और आप चाहते हो कि भाई आपका फ़ोन बिना चलाए मतलब ज़्यादा हैंग ना करे ना, तो आप इस वाली Custom Rom को ज़रूर से इंस्टॉल करना। और ऐसी और Custom Rom की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके, और हो सके तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर देना जो लोग इस तरीके की वीडियो में इंटरेस्ट रखते हैं उनके साथ। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर अब आपको ज़रूरत पड़ने वाली है जो है ArrowOS की Custom Rom की, जो कि डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। वहाँ पर मैंने अपने Telegram का लिंक दिया है, वहाँ पर सारी Custom Rom आपको मिल जाएंगी। मैंने अलग से एक चैनल बना रखा है, वहाँ पर आप सर्च करोगे चैनल में तो आपको सारी Custom Rom मिल जाएंगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर चेक करो। तो पेन Drive में डाउनलोड करके रखिए, आप लोग किसी भी एक्सटर्नल सोर्स में रख सकते हो, SD card में रख सकते हो, पेन Drive में रख सकते हो। इंटरनल में आपको नहीं रखना है, क्योंकि इंटरनल में आप रखोगे तो हमें इंटरनल स्टोरेज डिलीट करना होता है, तो इसलिए दोस्तों वो भी डिलीट हो जाएगा, इसलिए आपको एक्सटर्नल में रखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसमें अब मैं आपको बताऊं तो कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं। तो यहाँ पर देखो इसमें कुछ अलग से कस्टमाइजेशन नहीं दिए गए हैं, तो इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा वो लाइट वेट हो जाती है। तो यहाँ पर आप कस्टमाइजेशन जो है नहीं कर सकते अपने हिसाब से। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखो आपको बता दूँ मैं इसके कैमरे के बारे में, तो कैमरा काफ़ी अच्छा ही रहेगा दोस्तों। एआई कैमरा यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, देख सकते हो काफ़ी अच्छा कैमरा, और इसका इंटरफेस भी काफ़ी अच्छा है, देख ही सकते हो। तो फर्स्ट टाइम अभी ये दोस्तों हो रहा है तो थोड़ा सा आपको लोड ले रहा है, बाकी बहुत ही ज़्यादा स्मूथ ये काम करता है, देख सकते हो। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वीडियो इससे रिकॉर्ड कर सकते हो, फोटो रिकॉर्ड कर सकते हो, और पोर्ट्रेट यहाँ से आप ले सकते हो।
इस वाले कैमरा से। अभी थोड़ा ये लेगी है क्योंकि फर्स्ट टाइम अभी बूट करके ही मैं दोस्तों वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट हो गया हूँ। और यहाँ पर ये इस तरीके से काम करता है। प्ले स्टोर आपको मिल जाती है, गूगल के और ऐप्स ज़्यादा इसमें नहीं है, आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो प्ले स्टोर से, जो है यूट्यूब वगैरह सब कुछ इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो ऐसे किस तरीके से इंस्टॉल करना है। तो सिंपल देखो, मैं यहाँ पर अपनी पावर बटन को प्रेस करूँगा और इसे रीस्टार्ट करूँगा और बूट करूँगा। यहाँ पर मैं अप बटन को प्रेस करके रखूँगा तो हमारा जो फ़ोन है वो रीबूट हो जाएगा रिकवरी मोड में। तो यहाँ पर मैंने TWRP की लेटेस्ट रिकवरी अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके रखी हुई है, जो कि आप देख सकते हो 3.7 है और ये लेटेस्ट है दोस्तों। तो आप लोग भी लेटेस्ट वाली इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉलेशन के लिए मैंने दो तीन वीडियो पहले ही बना दी हैं, आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप चेक करें। तो देख सकते हो यहाँ पर आपको देखने को नज़र आ रहा होगा 3.7 है और ये एंड्रॉयड 12 बेस्ड है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एंड्रॉयड 12 बेस्ड ये Custom Recovery है। तो सबसे पहले आप जब आपके सामने इस तरीके का होम स्क्रीन आ जाएगा ना, आपको सिंपल वाइप करना है। तो ये प्रोसेस मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ, तो अब तक आपको सब कुछ आने ही लगा होगा। सिंपल वाइप कर देना है। वाइप करने के बाद आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक करना है और आप अपना जो भी स्टोरेज है SD card में रखा है तो आप लोग उसे फ़ोन में डाल लें, और पेन Drive में है तो दोस्तों पेन Drive कनेक्ट कर लें और सिलेक्ट स्टोरेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको USB OTG का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखो मैंने बहुत सारी Custom Rom को जो है डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो आज है दोस्तों ArrowOS को हम इंस्टॉल करने वाले हैं। तो सिंपल इसे मैं क्लिक करूँगा और स्वाइप टू फ्लैश कंफर्म कर दूंगा। तो ये देखो फ्लैश होना स्टार्ट हो गया है और दोस्तों एरर कोई भी नहीं आया है। अगर आप भी चाहते हो कि आप भी जब इंस्टॉल करो तो कोई भी एरर आपको देखने को ना मिले, तो जैसा मैं आपको बताता हूँ ना वैसा ही आप देखा कीजिए और जो है वीडियो को बिना स्किप किए देखा कीजिए। बिना स्किप करने की जगह आप लोग उस इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो। आपको ऑप्शन मिलता है यूट्यूब में, आप लोग स्पीड बढ़ा के देखो, आपको सारी बात भी समझ में आ जाएगी और साथ ही में दोस्तों आपको स्किप भी नहीं करना पड़ेगा, तो आपका भी काम हो जाएगा और मेरा भी काम हो जाएगा और आपके जो इंस्टॉल करते वक्त आपको कोई एरर भी नहीं आएगा। तो थोड़ा मैं इसको स्किप कर देता हूँ ताकि जो है फ्लैश हो जाए, इसके बाद फिर कंटिन्यू करते हैं। तो बिना कोई एरर के देख सकते हो ये हमारी फ्लैश हो चुकी है रोम सक्सेसफुली। अब हम इसे जो है हमारी पेन Drive को निकाल सकते हैं, इसका कोई काम रहा नहीं। सिंपल अब हमें दोस्तों होम बटन प्रेस करना है और वाइप पर क्लिक करके फॉर्मेट डाटा, यहाँ पर हम एस टाइप करेंगे और इस तरीके से ओके कर देंगे और यहाँ पर फॉर्मेट डाटा हो चुका है। सिंपल अब हम रिबूट सिस्टम कर सकते हैं। अब हमें बूट लूप भी देखने को नहीं मिलेगा कोई भी, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो।
तो ये दोस्तों फर्स्ट बूट हो रहा है और इसमें भी थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, लगभग एक से दो मिनट ईजीली यहाँ पर लग जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों मैं इसको भी स्किप कर दूंगा और सीधा दोस्तों आपको सेटअप पेज पर मिलूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो ये है ArrowOS का एरो, आप देख सकते हो यहाँ पर लोगो आपके सामने आ चुका है और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। फर्स्ट बूट यहाँ पर हो रहा है तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो चलिए मैं इसको भी स्किप कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो सेटअप पेज अब हमारे सामने आ चुका है और ये सेटअप पेज दोस्तों आपको एंड्रॉयड 13 का तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा, ये एंड्रॉयड 7 8 में आप हमें देखने को मिलता था, उस तरीके का सेटअप पेज आ चुका है। तो फटाफट सेटअप करते हैं और फिर पहुंचते हैं होम स्क्रीन। तो यहाँ पर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम लॉगिन वगैरह भी कर सकते हो या फिर स्किप कर सकते हो, सब कुछ आपके हाथ में है। अगर आप करना चाहते हो तो लॉगिन करो, वरना यहाँ पर एक्सेप्ट और स्किप करते चलो। आपको कुछ ही सेकंड में यहाँ पर आपके सामने आपकी होम स्क्रीन आ जाती है, जिसे आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो, अपने हिसाब का वॉलपेपर लगा सकते हो, अपने हिसाब से दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन को मैनेज कर सकते हो। तो ये आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। तो इतने से ऐप्स हैं और इस तरीके का होम स्क्रीन है। अब यहाँ पर आपको विजेस्ट भी मिल जाते हैं, तो आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। जैसे कि क्लॉक का विजेस्ट अभी मैंने पहले यूज किया था, तो यहाँ पर हम ये वाली क्लॉक को यूज करेंगे, होल्ड करके रखेंगे, ये यहाँ पर आ गई है। यहाँ पर भी आपको तीन चार स्टाइल मिल जाती हैं, आप जो भी स्टाइल रखना चाहते हो वो रख सकते हो। एक बार टैप करेंगे और ये आपके सामने आ चुका है। यहाँ पर बता दें दोस्तों ये एंड्रॉयड 13 है, तो आप लोग जिस तर जिस भी कलर का यहाँ पर आप वॉलपेपर लगाएंगे सेम उसी कलर का यहाँ पर आपका जो है विजेस्ट वगैरह चेंज हो जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा लगता है, आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हो। तो यहाँ पर देखोगे तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा, तो आप लोग यहाँ पर लॉगिन वगैरह कर सकते हो। ये सब करके आप इजीली इसको यूज कर सकते हो। और दोस्तों इसमें आप लोग जो है अपना जो है गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह भी यूज कर सकते हो। मैंने कुछ लोगों से यहाँ पर बात की थी जो लोग इसे लंबे समय से यूज कर रहे हैं, तो वो बोल रहे हैं कि भाई सब कुछ यहाँ पर काम करता है, जो भी हमें चाहिए सब कुछ यहाँ पर मिल जाता है। यानी कि आप गूगल पे जो फ़ोन पे है, गूगल पे है, ये एप्लीकेशन भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पर करना भाई, मेरे रिस्क पर बिल्कुल भी मत करना। बाकी ये इस वीडियो में इतना ही है दोस्तों, आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले जो है किसी और Custom Rom के रिव्यू में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।